गाजा में अब इस्राइली फॉर्ज हाफने लगी है इस्राइली डिफेंस फॉर्स यानी आईडियेफ ने हमास को मिटाने का जो सपना देखा था अब शायद सपना ही रह जाए क्योंकि जिस तरह से गाजा के अलग-अलग हिस्सों में आईडियेफ हमास के हमलों का सामना कर रही है उसे देखकर ऐसा लगता है कि गाजा के भीतर अब बाजी पलट चुकी है और इसका एहसास खुद इसराइली सेना के आला अफसरों को भी है और यही वज़ा है कि अब परदे के पीछे आईडियेफ के जनरल गाजा में युद्विराम चाहते हैं जिस से लेबनान बॉर्डर पर शान्ती बहाल हो लेकिन नेतनियाहू की जिद की वज़ा से आईडियेफ पर इन दोनों फ्रेंट पर भारी दबाव पड़ रहा है जिसका सबूत हमास की सैने शाखा अलकासिम ब्रिगेड का ये वीडियो है जो गाजा से आया है दरसल गाजा के रफा में अलकासिम के लड़ाकों ने आईडियेफ के जवानों और उनके वहनों पर एक बहुत बड़ा हमला किया है या फिर यूँ भी कह सकते हैं कि हमास के लड़ाकों का ये बहुत ही ज़्यादा डेरिंग हमला था धरसल यहाँ पर अलकासिम के दो लड़ाके दोड़ते हुए जाते हैं और सामने खड़े इसराइली टैंक में बम रखकर तुरंत वहां से भाग निकलते हैं और इसके कुछी सेकंड में टैंक में एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है और टैंक आग के गोले में तबदील हो जाता है इसी वीडियो में साफ दिख रहा है कि इस धमाके के बाद भी हमास के लड़ाके रुकते नहीं हैं बलकि वो फिर से इस टैंक की तरफ एक रॉकेट फायर करते हैं और इसके तुरंट बाद हमास का लड़ाका सड़क पर आकर सामने से आ रहे आईडियफ के टैंक पर फिर से रॉकेट दाग देता है और यहीं से फिर आईडियफ और हमास के बीच ताबर तोड़ गोली बारी शुरू हो जाती है वीडियो में आगे दिख रहा है कि अलकासिम का एक लड़ाका लॉंचर में रॉकेट भर कर उन्हें दना दन फायर कर रहा है और इन हमलों के बीच गाजा के नूर शाम्स कैम्प में अलकुज ब्रिगेड और तुलकारम ब्रिगेड साथ मिलकर आईडियफ के टाइगर से निवाहन पर एक बड़े आईडिय ब्लास से हमला कर देते हैं अलकुज ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें साफ दिख रहा है कि कैसे आईडियफ का ये वाहन आगे की तरफ बढ़ रहा होता है तब ही अलकुज के लड़ाके उस वाहन पर रॉकेट से हमला कर देते हैं जिसमें बड़ा धमाका होता है और धमाके की कुछ देर बाद आईडियफ जवान वहां से भागते हुए नजर आते हैं और इस हमले के अलावा अलसुजाया कैम्प में भी अलकुज ने आईडियफ के नुमिर सेन वाहन पर एक बहुत बड़ा हमला किया है अलकुज ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें दिख रहा है कि कैसे एक लड़ा का रॉकेट लांचर लेकर आगे बढ़ता है और उसे सामने से आईडियफ का ये वाहन आता दिखाई दे जाता है जिस पर इसराइल का ज्छंडा लगा होता है इसके बाद ये लड़ा का उस पर रॉकेट फायर कर देता है जिसमें जबरदस्ट ब्लास्ट होता है और इसी हमले के दौरान अलकासिम ब्रिगेट की भी इसराइली सैनिकों से तगड़ी भिड़न्त होती है अलकासिम ने इसका एक वीडियो भी रिलीज किया है जिसमें देखा जा सकता है कि एक लड़ा का फोन पर कुछ बात करता हुआ दिख रहा है इसके बाद एक कैमरे से इसी इलाके में आईडियो के कुछ सैनिकों पर पहले घात लगाई जाती है और फिर उसके बाद उन पर स्नाइपर राइफलों और रॉकेट लांचर से दना दन हमले कर दिये जाते हैं वीडियो में दिख रहा है कि सामने एक बिल्डिंग में आईडिय अफ का एक जवान जहांक रहा होता है जिसके उपर अलकासिम के लड़ा के हमला कर देते हैं और इसी दोरान चारों तरफ फायरिंग की तर्टरा हाट सुनाई देने लगती है अलकासिम के लड़ा के बिना रुके गोल्यों की बरसात कर देते हैं और इसी दोरान अलकुज के लड़ा के राफा के भीतर इसराइली सैनी को और उनके सैने वाहन पर फिर से एक बड़ा हमला करते हैं यहाँ पर अलकुज के लड़ा के आईडियेफ के ओपर गोला बारूच से हमला करते हैं अल्कुज के इस वीडियो में दिख रहा है कि दूर से एक टैंक आगे की तरफ बढ़ रहा होता है तब ही उसके उपर अल्कुज का एक लड़ा का घात लगा कर रॉकेट फायर कर देता है जिसमें जबरदस धमाका होता है और इसके तुरंद बाद यहां से आईडियेफ के जवान भागने लगते हैं जिनके उपर भी अल्कुज के लड़ा के फायरिंग शुरू कर देते हैं इसी वीडियो में आगे देखने पर हमास के कुछ लड़ा के पेड़ों के पीछे छिप कर घात लगा कर रॉकेट फायर करते हुए भी नजर आ रहे हैं